स्टूडेंट्स, मैं प्रिया मल्होत्रा आप सबका स्वागत करती हूँ Dev right way education में। आज हम स्टडी करने वाले हैं current affairs 21 august 2020, यानी आज के Current affairs जो है हम स्टडी करने वाले हैं। अगर आप लोगों ने इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं तो एक बार जाके चैनल के ऊपर विजिट कीजिए और आप लोग को सारी वीडियोस मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आप इसका क्विज़ करना चाहते हैं, यानी एमसीक्यू फॉर्मेट में आप क्वेश्चंस करना चाहते हैं, तो आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। आप लोग को इसका लिंक मिल जाएगा, या फिर आप सर्च कर लेना at the rate Dev right way education, या फिर इसकी जो पीडीएफ है वो भी आप लोगों को टेलीग्राम चैनल के अंदर मिल जाएगी। सो, चलती हैं नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहला क्वेश्चन जो है, हमने कल जो प्रीवियस डे के हमने एमसीक्यूज़ किए थे, यानी Current affairs किए थे, उसमें से एक क्वेश्चन बनता था, who is the director general of BSF, border security force का जो डायरेक्टर जनरल किसको बनाया गया है? अभी रिसेंटली चेंज हुए हैं। ये देखिए आपको पिक्चर में दिख रहे हैं, ये है राकेश अस्थाना जी, राकेश अस्थाना जी, ठीक है। इनको क्या बना दिया गया है? बीएसएफ का डायरेक्टर जनरल। इसके अलावा ये bureau of narcotics control department के अंदर भी ऑलरेडी वर्किंग है, वहाँ पे भी इनके पास एडिशनल चार्ज जो है ये मिल गया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर के अंदर एक इनिशिएटिव 2019 में लॉन्च किया गया था, एक प्रोग्राम था जिसका नाम था बैक टू विलेज। उसका जो है पब्लिश कर दिया है वर्क जो इन्होंने किया है। In a first of its kind, government of Jammu and Kashmir publish its work done under back to village, B to V के नाम से इस प्रोग्राम को जाना जाता है। All 1930 project finish during the financial year, इसके अंदर सारे के सारे शोकेस किए जाएंगे। एक ई बुक जो है वो रिलीज़ कर दी है फाइनेंस डिपार्टमेंट के द्वारा। ये देखिए, ये इसका लोगो है इस तरीके से, government at the door step. ये बैक टू विलेज ये कहाँ की स्कीम है? जम्मू एंड कश्मीर की। और जम्मू एंड कश्मीर क्या है? हमारी यूनियन टेरिटरी है। वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा जी, जो रिसेंटली चेंज हुए। उनसे पहले कौन था? गिरीश चंद्र मुर्मू जी। तो ये सारे स्टैटिक फैक्ट जो है आप लोगों को याद रखने हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, तमिलनाडु गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है कोविड नाइन्टीन के बाद के लिए क्लिनिक जो है वो लॉन्च कर दिया। ये देखिए यहाँ पिक्चर में आपको दिख रहा है, if you come out I will come in. ये कोरोना वायरस के लिए लिखा हुआ है, अगर आप लोग बाहर आएंगे तो मैं अंदर आ जाऊंगा, ठीक है। तमिलनाडु हेल्थ डिपार्टमेंट ने क्या लॉन्च किया है? Post covid nineteen follow up clinic. कहाँ पे? Rajiv Gandhi government general hospital Chennai के अंदर। जो रिकवर हो गए हैं, इन्फेक्शन अगर उनको किसी और बीमारी की वजह से बाद में होता है तो उनके लिए जो ये क्लिनिक है ये बनाया गया है।
इसके अलावा क्या स्टैटिक फैक्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है? हेल्थ मिनिस्टर कौन है तमिलनाडु के? सी विजया भास्कर जी। तो ये आप लोगों को स्टैटिक फैक्ट याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, टाटा कैपिटल ने लॉन्च किया है स्विफ्ट इंस्टा पर्सनल लोन। कैसे? वाया व्हाट्सएप, मतलब व्हाट्सएप के थ्रू आप लोगों को क्या मिलेगा? लोन मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, टाटा कैपिटल के सीईओ कौन है? राजीव सब्रवाल जी। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई के अंदर। इसके अंदर व्हाट्सएप का जो इनका बोट है उसी के थ्रू जल्दी से जल्दी आप लोगों को लोन प्रोवाइड हो जाएगा। किसके थ्रू? टाटा कैपिटल के थ्रू। तो इसका कौन सा स्टैटिक फैक्ट आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट बनता है? राजीव सब्रवाल सीईओ है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई के अंदर। तो आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा, Swift insta personal loan WhatsApp के थ्रू कौन सी कंपनी ने लॉन्च किया है, तो वो कौन है? टाटा कैपिटल फाइनेंशियल सर्विसेज, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, चेयरमैन कौन बनाए गए हैं फर्टिलाइजर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया के? किशोर रंगता। ये आप लोगों को याद रखना है, किशोर रुंगटा जी। ये आप लोग को देखिए पिक्चर में दिख रहे हैं। तो इनको क्या बना दिया गया है? चेयरमैन बना दिया गया है फर्टिलाइजर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया, यानी साउथ रीजन के अंदर। इसका हेड ऑफिस कहाँ पे है? न्यू दिल्ली के अंदर। और साउथ का रीजन का हेड ऑफिस कहाँ पे है? चेन्नई के अंदर। इसका बेसिकली काम क्या होता है? फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं? खेतों में डलने वाले जो उर्वरक पदार्थ जिनको हम बोलते हैं, उनके मैन्युफैक्चरिंग, डिस्ट्रीब्यूटर, इंपोर्ट, इन इनके इक्विपमेंट्स और सारे रिसर्च इंस्टीट्यूट और इन सब की सप्लाई वगैरह सब काम कौन देखता है? फर्टिलाइजर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया के थ्रू देखी जाती है। रिलायंस ने क्या किया है? बाय किया है स्टेक किसके अंदर? नेटमेड्स का 83 मिलियन जो डॉलर्स हैं, यानी 6.2 बिलियन रुपीस के अंदर किसका स्टेक ले लिया है? जो ऑनलाइन फार्मेसी नेटमेड्स, जहाँ से इसका जो ब्रांड एम्बेसडर वो एम एस धोनी रह चुके हैं। इसके अंदर क्या है, ऑनलाइन जो है आप लोगों को मेडिसिन्स घर पे प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो उस चीज़ को किसने ओवरटेक कर लिया अब? रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के मालिक मुकेश अंबानी जी ने। उसके सीईओ कौन है? मुकेश अंबानी जी। हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, हॉकी इंडिया ने क्या किया है? प्रोवाइड की है फाइनेंशियल एड किसको? 61 अनएम्प्लॉयड प्लेयर्स जो अपना काम खो चुके हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से, जिसके अंदर 34 जो है वुमेन भी इसके अंदर इंक्लूडेड है, उनको स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में हेल्प करने के लिए। और हर एक प्लेयर को कितना अमाउंट प्रोवाइड किया जाएगा? रुपीज़ टेन थाउजेंड, मतलब दस हज़ार रुपये हर एक प्लेयर को प्रोवाइड किए जाएंगे। किसके थ्रू? हॉकी इंडिया के द्वारा, ठीक है। ऑफिशिएटिंग प्रेसिडेंट कौन है? ज्ञानिंद्रो निंगोम्बा। ये हॉकी इंडिया का लोगो है हमारा, ठीक है।
कितने लोगों को? 61 अनएम्प्लॉयड प्लेयर्स को, जिसके अंदर 34 वुमेन्स इंक्लूडेड और कितने पैसे दिए जाएंगे? दस हज़ार। किसके द्वारा? हॉकी इंडिया के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फॉर्मर इंडिया गोलकीपर कौन थे? भास्कर मैटी जी, एक्सपायर हो गए हैं। कितनी एज में? 67 की एज में। इनसे रिलेटेड किसकी वजह से डेथ हुई है इनकी? ब्रेन हैमरेज की वजह से हुई है। इन्होंने एशियन गेम्स में बैंकॉक के अंदर 1978 में इंडिया को रिप्रेजेंट किया था। इसके अलावा इन्होंने महाराष्ट्र के लिए खेला था 1975 से 1979 के लिए, इनको संतोष ट्रॉफी मिली थी। तो आप लोगों से एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि संतोष ट्रॉफी जो है वो कौन से गेम से रिलेटेड है, ठीक है। और ये किसके कोच भी रह चुके हैं? आरसीएफ फुटबॉल टीम के अंदर, ठीक है। संतोष ट्रॉफी किससे रिलेटेड है? फुटबॉल से। ये कहाँ के जो है कोच भी रह चुके हैं? आरसीएफ फुटबॉल टीम के। इसके अलावा एशियन गेम बैंकॉक 1978 में भी इन्होंने इराक के अगेंस्ट इंडिया को रिप्रेजेंट किया था। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के प्रेसिडेंट कौन है? प्रफुल्ल पटेल जी। और इनका नाम क्या था? ये क्या थे? इंडियन गोलकीपर भास्कर मैटी जी, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, होम मिनिस्टर ने अप्रूव कर दिया है किसका नाम? मंडावाहडी, इसका रेलवे स्टेशन का नाम क्या कर दिया, अब इसका चेंज करने का अप्रूवल दे दिया है यूपी में, किस नाम से? बनारस के नाम से, ठीक है। इसके ऊपर कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं शो किया किसने, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे या फिर department of post and survey के अंदर। आप लोगों को एक फैक्ट और जान लेना चाहिए, station is located in Varanasi district of Uttar Pradesh. तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? वाराणसी डिस्ट्रिक्ट के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंडिया और यूएई यानी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर एक कोचेयर हुई है थर्टीएथ इंडिया यूएई जेसीएम यानी जॉइंट कमीशन मीटिंग हुई है। किसके ऊपर? ट्रेड, इकोनॉमी, ट्रेड मतलब व्यापार, इकोनॉमी, टेक्निकल कॉरपोरेशन एक दूसरे को देने के लिए। और इसको किस किस ने जो है अटेंड किया था? Co chaired by Subrahmanyam Jaishankar and ये Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan, minister of foreign affairs and international operation of the UAE, ठीक है। आप लोगों को एक फैक्ट और पता होना चाहिए, यूएई जो है one of India's top sources of energy है, जहां से हमें एनर्जी के सोर्सेज प्रोवाइड होते हैं, ठीक है। ये सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे जनरली इंश्योरेंस के क्वेश्चन जो है वो इम्पोर्टेंट नहीं होते, बट ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसके अंदर गोल्ड लोन की बात की गई है। मुथूट फाइनेंस ने क्या किया है, कोटक महिंद्रा बैंक के साथ टाई अप करके एक कोविड नाइन्टीन कवर देने के लिए, इंश्योरेंस देने के लिए बात की है। इसके अंदर क्या है, रुपीज़ वन लाख का लोन दिया जाएगा, गोल्ड लोन। ये सबसे इम्पॉर्टेंट है कि गोल्ड लोन की फॉर्मेट में भी किसी को अगर गोल्ड है उसके बदले में जनरल इंश्योरेंस जो है वो दिया जा रहा है। पहली बार ऐसा कुछ हो रहा है, ठीक है। Muthoot finance Ayush gold loan of Muthoot group through which they will provide complimentary COVID nineteen insurance. इसके थ्रू जो है इंश्योरेंस प्रोवाइड कराया जाएगा। किसके साथ टाई अप किया है? कोटक महिंद्रा बैंक के साथ, sorry Kotak Mahindra general insurance के साथ। और आप लोगों से पूछ सकते हैं मुथूट फाइनेंस मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? जॉर्ज अलेक्जेंडर मुथूट जी। ये मुथूट फाइनेंस बैंक का लोगो है, ये देखिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं डीएसबी बैंक इंडिया ने अपॉइंट किया है प्रशांत जोशी जी को managing director and head of national distribution. ये क्या है, डीबीएस बैंक जो है ये एक सिंगापुर का बैंक है जो इंडिया के अंदर भी वर्क करता है, तो इसकी ब्रांच है वहाँ पे किसको अब हेड बना दिया गया है, मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया है प्रशांत जोशी जी को, हेड ऑफ नेशनल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। और ये इसके अंदर और कोई ज़्यादा स्टैटिक फैक्ट नहीं बनता, ये सिंगापुर का बैंक है, प्रशांत जोशी जी को बना दिए। नेक्स्ट जो हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने प्रोवाइड किया है पुअर पीपल को rupees one per K G wheat rice salt from first September. First September से जो मध्य प्रदेश के सीएम उन्होंने अनाउंस किया है लोगों को एक रुपये के अंदर एक के जी चावल, राइस और साल्ट, मतलब गेहूं, चावल और नमक जो है प्रोवाइड किया जाएगा। कितने लोगों को? सैंतीस लाख such poor peoples. Because COVID nineteen की वजह से हर किसी को दिक्कतें आ रही हैं, तो नेशनल फूड सिक्योरिटी स्कीम जो है ये लॉन्च की है, जिससे सैंतीस लाख गरीब परिवारों को सहायता मिलेगी। इसके अलावा पाँच किलो जो है पर पर्सन फ्री राशन दिया जाएगा पुअर फैमिलीज़ को, कब से? नवंबर से। तो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? शिवराज सिंह चौहान। ये देखिए आप लोग को यहाँ पिक्चर में दिख रहे हैं। तो क्या स्कीम लॉन्च की गई है? Rupees one per K G wheat rice salt from first September से उनको मिलना जो है स्टार्ट हो जाएगा। इसके अलावा गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज। इसके अंदर क्या है, आत्मनिर्भर भारत के लिए सॉल्यूशंस मांगे गए हैं, ठीक है। आईआईटी मद्रास और centre for development of advance computing, इन्होंने दो माइक्रो प्रोसेसर जो है वो डेवलप किए, जिनका नाम रखा है Shakti and Vega, using open source architecture, ठीक है। ये देखिए, ये इसका लोगो भी है, Swadeshi micro processor challenge, innovate solution for Atmanirbhar Bharat. मतलब आत्मनिर्भर भारत के लिए नए नए तरीके बताइए, नए नए सॉल्यूशंस बताइए, उन चीज़ों के लिए एक चैलेंज रखा गया है। अब union minister electronics and communication IT कौन है अपने? रविशंकर प्रसाद, सॉरी प्रसाद जी।
रविशंकर प्रसाद। ये आप लोग को याद रखना है। ये हमारे सारे जो है आज के Current affairs कंप्लीट हो गए हैं। हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है? Who is the union minister of electronics and IT minister? ये आप लोग को कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है। इसके अलावा आप लोगों को बताना है कि इंडिया का टॉप सोर्स ऑफ एनर्जी कौन सी कंट्री है, ठीक है। ये हमारा टेलीग्राम के ऊपर चैनल चल रहा है जिसके अंदर टारगेट बैच चल रहा है दिल्ली पुलिस के लिए, या फिर आप लोग किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं इसके अंदर।